पाली बनाते है दाल बाटी, इसके लिए तीन दाल लिया हुआ है, उरत दाल, तुवेर दाल, मूंग दाल, तीनों दालों को कुकर में तीन सीटी लगा के हमें पका लेना है, उसके बाद एक पैन लेना है, पैन में तेल डाल कर इसमें जीरा, अजवाइन डाल देना है, फिर लेसुन को थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक पकने देना है उसके बाद इसमें हमें कड़ी पत्ता तेज पत्ता सुखी हुई लाल मिर्च डाल देनी है फिर इसे अच्छे से मिक्स करके उसके बाद इसमें हमें उबली हुई दाल डाल देनी है दाल थोड़ा सा मिक्स करके इसके बाद हमें इसमें थोड़ा आधा कप पानी डाल देना है पानी डालने के बाद इसे अच्छे से थोड़ा मिक्स कर दीजे फिर इसमें हमें सारे मसाले डाल देना है जैसे जीरा, गरम मसाला, लाल मिर्च, हल्दी अदरक मिर्च, लेसुन का पेस्ट लेसुन की, लाल चटनी, यह सारा कुछ अच्छे से मिक्स कर देना है, फिर हमारी दाल तैयार है उसके बाद हमें बाटी बनानी है, और बाटी के लिए हमने गेहू का आटा लिया है उसमें हम थोड़ी सी अजवाइन डाल देंगे अजवाइन डालने के बाद इसमें हम स्वादरमसार नमक डाल देंगे और आटा गूत लेंगे आटा गूतने के बाद इसे हमें ऐसे शेप देना है और फोक से ऐसे इसमें हमें निशान बना देने है फिर उसके बाद इसे हमें स्टीम कर लेना है स्टीम करने के बाद इसे हम फ्राइ कर लेंगे फ्राइ करने के बाद हमारी बाटी टैयार है और इसे मैंने सर्फ किया है पापड, अचार, गी, नीमबू और कांदे के साथ आप भी ट्राइ कीजेगा